हेलो दोस्तों, hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को uphesc इकाई 9 और 10, तो इसमें आपके जितनी भी रचनाएँ हैं और उनके प्रकाशन वर्ष से संबंधित ये आपका वीडियो है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि एक एक पॉइंट इसका बहुत महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं उपन्यासों की। तो सबसे पहला उपन्यास है गोदान, जिसके लेखक हैं प्रेमचंद और इसका प्रकाशन वर्ष है 1936 ईस्वी। दूसरा उपन्यास है विराटा की पद्मिनी, जिसके लेखक हैं वृंदावन लाल वर्मा और इसका प्रकाशन वर्ष है 1936 ईस्वी। अगला उपन्यास है नदी के द्वीप, जिसके लेखक हैं अज्ञेय जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। अगला उपन्यास है मैला आंचल और इसके लेखक हैं फणीश्वरनाथ रेणु जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी। अगला उपन्यास है वयम रक्षामः, इसके लेखक हैं चतुरसेन शास्त्री और इसका प्रकाशन वर्ष है 1955 ईस्वी। अगली रचना है झूठा सच, यशपाल लेखक हैं और उन्नीस सौ अट्ठावन जो है इसका प्रकाशन वर्ष है। अगली उपन्यास है भूले बिसरे चित्र और इसके लेखक है भगवती चरण वर्मा और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। अगला उपन्यास है राग दरबारी और इसके लेखक हैं श्रीलाल शुक्ल जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी। आपका बंटी मन्नू भंडारी जी के द्वारा और इसका प्रकाशन वर्ष है 1970 और कहीं कहीं इकहत्तर भी दिया हुआ है। मानस का हंस, इसके लेखक है अमृतलाल नागर जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। अगला उपन्यास है पुनर्नवा, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के रचना है और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी। अगला उपन्यास है बसंती, भीष्म साहनी जी के द्वारा और इसका प्रकाशन वर्ष है 1980 ईस्वी। अगला उपन्यास है नीला चाँद, इसके लेखक हैं शिव प्रसाद सिंह और इसका प्रकाशन वर्ष है 1988 ईस्वी। अब बात कर लेते हैं कहानियों की। तो सबसे पहली कहानी है दुनिया का अनमोल रतन, इसके लेखक हैं प्रेमचंद जी और इसका प्रकाशन वर्ष है 1907 ईस्वी और ये जमाना पत्रिका में छपी थी। अगली कहानी है कफन, इसके लेखक हैं प्रेमचंद जी और ये 1936 ईस्वी में प्रकाशित है प्रेमचंद के द्वारा, उनकी अंतिम कहानी है और इसका प्रकाशन जो है चाँद पत्रिका में हुआ है। अगली कहानी है कानों में कंगना, जिसके लेखक हैं राजा राधिका रमन सिंह और इसकी रचना का जो समय है 1913 ईस्वी और ये इंदु पत्रिका में प्रकाशित है। अगली कहानी है ताई विशंबरनाथ शर्मा कौशिक की। देखिए, इसके प्रकाशन का नहीं पता चला है कि इसका प्रकाशन वर्ष और <clears throat> इस किस पत्रिका में प्रकाशित है। अगली कहानी है उसने कहा था, इसके लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी और ये 1915 में प्रकाशित है सरस्वती पत्रिका में। अगली कहानी है आकाशदीप जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी और ये उनके कहानी संग्रह आकाशदीप में ही संकलित है। तो यहाँ मैंने लिखा नहीं है, आप ध्यान रखिएगा, ये उनके कहानी संग्रह आकाशदीप में संकलित है। अगली कहानी है रोज़, जिसके लेखक है अगेजी और ये 1990 में प्रकाशित है। इसका प्रकाशन वर्ष 1990 ईस्वी है। देखिए, इसका नाम जो है पहले रोज नाम से 1931 में ये विपथगा में प्रकाशित हुआ, फिर 1990 में ये विपथगा के पांचवें संस्करण में गैंग्रीन नाम से छपा था, तो इसका नाम बदल के बाद में गैंग्रीन रख दिया गया था। तो गैंग्रीन का प्रकाशन वर्ष जब आता है तो 1990 ही हम देते हैं, तो इसलिए यहाँ पे मैंने 1990 ही लिखा है। बाकी आप दोनों चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। अगली कहानी है शरणदा शरणदाता अगेजी की। अगली कहानी है पत्नी जैनेन्द्र की। अगली कहानी है दिल्ली में एक मौत कमलेश्वर की उन्नीस सौ चौवन ईस्वी प्रकाशन वर्ष हो गया। लाल पान की बेगम फणीश्वरनाथ रेणु की उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। रसप्रिया <clears throat> फणीश्वरनाथ रेणु की उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी और ये ठुमरी कहानी संग्रह में संकलित पहली कहानी है और ये निकष पत्रिका में प्रकाशित हुई है। अगला है चीफ की दावत भीष्म साहनी जी के द्वारा उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में और ये उनके कहानी संग्रह पहला पाठ में प्रकाशित है। अगली कहानी है परिंदे निर्मल वर्मा जी के द्वारा उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी प्रकाशन वर्ष है और ये उनके कहानी संग्रह परिंदे में प्रकाशित है। अगली कहानी है वापसी उषा प्रियंवदा की और ये 1960 ईस्वी इसका प्रकाशन वर्ष है। अब बात करते हैं नाटकों की। तो पहला नाटक है अंधेर नगरी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी। अगला नाटक है चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा 1931 ईस्वी में प्रकाशित। सिंदूर की होली लक्ष्मी नारायण मिश्र जी के द्वारा उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी। अंधा युग धर्मवीर भारती 1955 ईस्वी। अंजो दीदी उपेंद्रनाथ अश्क 1955 ईस्वी। आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी। अब बात करते हैं निबंध संग्रह की निबंधों के ऊपर। तो पहला निबंध है भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा अठारह सौ चौरासी ईस्वी में।
वैष्णवता और भारतवर्ष भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा। देखिए, आप इनकी डिटेल्स जो है, आप जिस पे मैंने आप सभी को निबंधों के ऊपर एक शॉर्ट वीडियो बना के दिया हुआ है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, जिसमें आपको सारे निबंधों के ऊपर शॉर्ट डिस्क्रिप्शन जो है मिल जाएगा, संक्षिप्त विवरण जो है उन पे मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। आप प्रताप नारायण मिश्र जी के द्वारा अठारह सौ तिरानवे ईस्वी ब्राह्मण पत्रिका के खंड नौ अंक आठ में प्रकाशित है। वहीं पे धोखा निबंध प्रताप नारायण मिश्र जी के द्वारा ब्राह्मण पत्रिका के खंड नौ अंक नौ में प्रकाशित है। साहित्य जन समूह के हृदय का विकास है बालकृष्ण भट्ट जी के द्वारा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी। शिव शंभू के चिट्ठे बालमुकुंद गुप्त जी 1930 से लेकर 1907 तक जो उनके पत्रों का संग्रह है वो भारत मित्र में प्रकाशित है। धर्म और समाज चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा 1920 ईस्वी में प्रतिभा पत्रिका में प्रकाशित है। कवि कर्तव्य बालमुकुंद गुप्त जी के द्वारा, आचरण की सभ्यता सरदार पूरन सिंह के द्वारा, श्रद्धा और भक्ति आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी चिंतामणि भाग एक, नाखून क्यों बढ़ते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, महाकवि की तर्जनी कुबेरनाथ राय जी, अस्थि की पुकार हिमालय विद्यानिवास मिश्र। तो ये उनके निबंध संग्रह बसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं में संकलित है और इनके निबंध संग्रह का जो प्रकाशन वर्ष है वो है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। अगला है विकलांग श्रद्धा का दौर हरिशंकर परसाई जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनासी ईस्वी। चलिए अब चर्चा करते हैं अन्य गद्य विधाओं के ऊपर। अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा उग्र 1960 ईस्वी, ये आत्मकथा है। आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी जीवनी है। सुधिया उस चंदनवन की विष्णुकांत शास्त्री जी के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी संस्मरण है। चीड़ों पर चांदनी निर्मल वर्मा जी के द्वारा 1970 ईस्वी इसका प्रकाशन वर्ष है और यात्रा साहित्य है। मेरा परिवार महादेवी वर्मा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी इसका प्रकाशन वर्ष है और ये एक रेखाचित्र है। ऋण जल धन जल फणीश्वरनाथ रेणु जी के द्वारा उन्नीस सौ पिछहत्तर ईस्वी इसका प्रकाशन वर्ष है। ये एक रिपोर्ताज है और अज्ञेय जी के द्वारा दीनमान पत्रिका में जो है इसका प्रकाशन किया गया। अकेला मेला रमेश चंद्र शाह 2009 ईस्वी, ये एक डायरी साहित्य है जिसमें उन्होंने अलग-अलग जो उनके समकालीन लेखक थे उनके जो पत्र व्यवहार, उनसे जो जानकारी, जो डायरी में उनकी दैनिक क्रियाएं, उनसे मिलने के बाद जो उनका अनुभव है इसका संकलन उन्होंने किया है। प्रेमचंद के साथ दो दिन बनारसी दास चतुर्वेदी जी के द्वारा 1932 ईस्वी, ये एक साक्षात्कार है। ये बनारसी दास चतुर्वेदी जी का दूसरा साक्षात्कार है। इनका पहला साक्षात्कार जो है रच-, रत्नाकर से बातचीत है।
तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अगला है निराला के पत्र, जानकी वल्लभ शास्त्री जी के द्वारा उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। और ये <clears throat> पत्र साहित्य है। चिट्ठी पत्री अमृत राय जी के द्वारा उन्नीस सौ बासठ ईस्वी, ये भी पत्र साहित्य है। और चिट्ठी पत्री में प्रेमचंद जी के पत्रों का संकलन जो है इसमें किया गया है। तो ये थे इकाई नौ और दस से संबंधित उसके प्रकाशन वर्ष, संग्रह आदि से संबंधित वीडियो। तो आप सभी को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।
चलो।